Good morning friends, this video is for those who are preparing for Rajasthan Junior Engineer Exam 2020 This is our sixth video in this series, let's start with question 1 Who was the author of Nartya Kosh? Nartya Ratan Kosh की रचना किसने की? तो आईए इसके बार में देखते हैं दो languages में published था Sanskrit और Hindi and कहां पे published की गई थी जैपुर में 1957 चे अठावन में और subject कौन-कौन चे थे Music, Indian History and Critism और author कौन-कौन रहे हैं इसके कुमबा जो की महरानव मेवार 1433-1468 के बीच में पारिक रसिकलाल चोटलाल अठारस सुस्तानमे में साहा प्रियबाला 1920 में तो इसके options को देखें तो first है कुमबा, yes, second मदन नहीं, third सोम नहीं and fourth है जगजिवन बट नहीं तो first का answer हो जाएगा, first second question तो इसको देखते हैं पोटरी वाज मेजरली ओफ टू ताइप्स दो टाइप के होती हैं handmade and wheel thrown first reference of pottery कहां पे मिली थी? नियोलितिक एज में, जो की handmade थी then चैलकोलितिक लेज इसको first metal era भी बोलते हैं has been marked by the occurrence of distinct cultures in various parts of the country and that are अहार कल्चर in साओथ इस्टन राजिस्तान and मालवा कल्चर in वेस्टन मद्यपरदेश different kind of pottery कौन कोंची हैं black and red wear pottery black on red wear यह दोनों different है black and red wear and black on red wear and third is ओचेयर क्लड़ पोटरी OCP जो की हमारा question में पुछा गया है black and red is widely used and cultures like अहार बनास वहाँ पे इसके साख से मिले हैं short presence of black and red wear pottery with white liner designs इसके उपर white line की designs बनी होती हैं तो options को देखें तो second option हमारा answer हो जाएगा third question between which power was the battle of सारंगपुर 1437 AD fort सारंगपुर युद 1437 किन राजियों के मद्य हुआ आए इसके बारे हम देखते हैं महपा पन्वार who was one of the assassins of कुंबा's father Rana Mokkal and was sheltered by Mohamed Khilji who was the Sultan of Mandu Rana कुंबा demanded surrender of refugee from Mohamed Khilji but he refused and इसकी इस कारण की वजय से उन दोनों के बीच में हमेशा युद दोते रहे this initiated hostilities between Mayward and Mandu and Rana कुंबा advanced to attack Mandu तो Rana कुंबा ने आकर्मन कर दिया Mandu पे Rana कुंबा infelicited defeat Sultan of Mandu और Rana कुंबा ने Sultan of Mandu को हरा दिया सारंगपुर का युद किस-किस के बीच में हुआ था वो था Mayward और मालवा जिसमें Mayward और Rana कुंबा के अंडर आते था जिसमें 32 दुर्ग हैं और मालवा में कौन सा रिजिन आता था सत्पुडा in the south तो गुजरात in the west बंदेलकंड in the east और मेवार in the west तीक है तो ये पूरा area मालवा के अंडर रहता था मेवार जो कि कुंबा का था तो मेवार और मालवा के बीच में इसका युद्ध दुआ था इसके दूसरे options देखें जो कि काफी कुलोई जो second option मेवार और मारवार है वो तो वो नहीं होगा और गुजरात और मारवार ये तो गलत है और मेवार और चंदेल भी नहीं है तो मारत थार्ड का first option answer हो जाएगा फॉर्थ कोशन खजवा युद्ध में औरंग जेब का साथ किस ने दिया था तो इसके बार हम देखते हैं बैटल ओफ खजवा या खजुहा वाज फोर्ट अन 5 जनवरी 1659 बिट्विन नियूली क्राउड मुगल एम्परर औरंग जेब औरंग जेब एंड सहा सहुजा उसने अपने आपको डिकले कर दिया मुगल एमपरर इन बंगाल में औरंग जेब हैड आर्मी ओफ 90,000 औरंग जेब एंड आरमी और वाज मीर जुमला टू और रिजवर बिहाइंड जो आरमी थी उसकी उसके जो लीडर्स थे कमांडर खिलिच खान भादूर और सहिस्ता खान और इस टू आरमी फेस्टो बैटल ओन दा ग्राउंड नियर विलेज खजवा इन फतेयपो डिस्टिक और राइट विंग ओफ दा जो ओरंग जेब आरमी की थी उसको लीड किया था जस्वन सिंग राठोर जो कि जोदपुर के थे उन्होंने पहले ओरंग जेब के साथ ही युद्ध किया था बैटल ओफ दर्मत में और सहा सहुजा की आरमी थी वो उसमें पच्चिस जार सैनिक थे और इसको लीड किया था सन बुलेंद अक्तर और सुल्तान बैंग और जैनूनेल तो एगर options को देखे हम कि who associated ओरंग जेब in the battle of Hajwa तो जस्वन सिंग जन्होंने right wing को lead कया था है करन सिंग नहीं था जै सिंग भी नहीं था और भीम सिंग भी नहीं था तो fourth का answer हो जाएगा first next question fifth इधर temples दे रखे हैं और इधर उनकी places दे रखी हैं और वो पुछा है कि which court does not match कौन्चा match नहीं करता है तो first option है स्रीनात जी जो कि नात दुआडा में है राजचंबन डिस्टिक में पढ़ता है ये और लोड कृष्णा की यहाँ पे पुजा की जाती है second is दुआर कादीश जी जो कि कंकरोली में है और डिस्टिक राजचंबन में ही पढ़ता है and it is also known as जकत मंदिर जहाँ पे लोड कृष्णा की पुजा होती है and the red stone ideal है जो को मतुरा से लाया गया था and महराजा राज सिंग first in 1676 उनके राजकाज में ये मंदिर बनाया गया third option is मतुरादीश जी जो कि यहाँ पे जोदपुर से मैच किया हुआ है वो गलत है क्योंकि ये कोटा में पढ़ता है 1795 में बनाया गया fourth is गोविन जी जो कि जैपुर में ही है बिल्कुल सही वैसनाव टेंपल है लोड कृष्णा की यहाँ पुजा वती है वरंदावन चे लाई की थी यह मूर्थ तो अगर fifth के options देखें फस्ट राइट मैच सेकंड भी राइट मैच थार इस रोंग मैच क्योंकि यह जोदपुर की जीखें कोटा आएगा तो fifth का हमारा third answer हो जाएगा next is six तो यह है हमारी गरगोन जो कि जालावा डिस्टिक में पड़ता है तो इसको आप याद कर सकते हैं तो sixth का answer हो जाएगा first गागरेन में seventh question who established जसननाती section जसननाती संपरदाय की स्थापना किस ने की अगर options को देखें लालदास नहीं है प्राणनात भी नहीं है हरिदास भी नहीं है नात मुनी भी नहीं है को कि यह repeat हुआ एक उर्गहां मैंने बताया था कि इसके संस्तापक थे जसननात जी महराज जिनका जनम 1420 में कतियारसर बिकानेर में हुआ था वहाँ पे question पूचा गया था सिंदू दड़ा एंड कोडागरद तो सेवंध का आंचर हो जाएगा जसननात तो यह किस चेत्र सैली से समंदर आयन का तो वो थे साली ग्राम, जमनादास एंड अदर आर्टिस्ट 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 फोर अलवर स्टाइल उफ पेंटिंटिंग राजा बलवन्चिंग जो कि अंगरेजों के राजकाल में जो बारत था उसके उन्होंने सर्वे किया था और जो यहां पे 364 बासाएं और बोलियां बोली जाते थी उनके उपर उन्होंने सर्वे किया था और जो जब्राइम ग्रीम्चन का जन्म 1811 में हुआ था जो कि आइरिस अइनिस्टेटर थे और यह पब्लिस्ट नूमरेस स्टेडीज इन जर्नल्स उफ लर्न सोसाइटीज और रोट सेवरल बुक्स तो नाइन्थ का है लिंग्विस्टिक सर्वे अफ इंडिया के लेका को थे फर्स्ट उप्शन जार्ज ग्रिस तो इसके बारे में देखते हैं जिसको सिंदारा थीज भी बोलते हैं इस स्रावना भादरपद और वैसा के सब के सब मंद्स उफ हिंदू कलेंडर होते हैं जिसके ओपर पीछे कोशन पूछा गया था तो हमारा कोशन था हर्यालितीज जो कि थर्ड लुनर दे थर्ड मीन्स तर्तिया और ब्राइट हाफ अफ लुनर मंद्स शुकल एंड मंत ओश्रावन शुकल तर्तिया फर्स्ट उप्शन तो टैंथ का हमारा फ़स्ट आंचर हो जाएगा तो इसके बारे में देखते हैं कि ये थे आरसी दत है रमेश चंद्रे दत थर्ड ओप्शन जो है वो हमारा आंचर हो जाएगा और ये इंडियन सिविल सर्वेंट थे एकोनोमिक्स थे इस्टूरियन भी रहे हैं राइटर ट्रांसलेटर ओफ रामायना और महाबारता और इनका जन्म अठारस वड़ तालिस में वाद तो इलेवन्थ का आंचर हो जाएगा थर्ड नेक्स्ट इस्ट्वेल्थ शारबाग स्थित है तो शारबाग इस लोकेटेड नीर दा छत्रा विलास गार्डन और शिखर बुर्ज सागर रोड इन बुंदी डिस्टिक और अगर ट्वेल्थ के ओप्शन को देखें तो फिर्स्ट ऑप्शन बुंदी डिस्टिक हमारा आंसर हो जाएगा इस प्रजामंडल मुवमेंट के ओपर हमने डिटेल डिसकसन प्रिवेस येर के एक पेपर में पूछा था वहाम ने कर लिया था तो यहां जो उप्शन दे रखें उनके बारे में देखते हैं इसके ओपर प्रजामंडल आंदुलन पे एक कुशन या दो कुशन तो जरूर पुछ चाते हैं हर पेपर में ने देखा है तो पहला है हडोती प्रजामंडल जो कि 1934 में हुआ था एंड नैनु सर्मा ने इसको लीड किया था जो कि बुंदी और ब्रदांदुलन के भी निर्तरते जिनों ने किया है सेकेंड इस मारवार प्रजामंडल और सेम 1934 और जैना एंड व्यास इस असोशेटेड विदेट जपर प्रजामंडल जो कि 1931 और 1938 दो बर हुआ जिसमें अरजुनलाल सेटी ने 1931 में असोशेट रहे जमनलाल ब्रजाज 1938 और फॉर्थ इस भीकानेर प्रजामंडल जो 1936 और मंगाराम वैद्य और रगुवर द्याल गोयल तो थर्टीन का हमारा आंचर हो जाएगा हरुर्ती प्रजामंडल से असोशेट रहे हैं पंडित नैनुराम सर्मा और नेक्स फोटीन फ्रों वहर वाज दन न्यूजपिपर प्रताब प्रताब नामक समाचार पत्र कहां से पर लेंग्वेज न्यूजपिपर क्योंकि प्रताब जो था हिंदी और दोनों में पॉब्लिष्ट होता था तो हिंदी के जो फाउंडर और एडिटर थे वह थे गनेश अंकर विद्यार थी प्रताब न्यूजपिपर का जो हैड़ ओफिस एंडिट इस पब्लिष्ट याट न उनको तो इसका जो मुझे मिला है वो है फिफ्टीन का फिस्ट साथवा नेक्स्ट सिक्स्टीन वूज अपाइंटिट इस राजपरमु को मत्य संग तो इसके बारे में देखते हैं दे यूनाइटिट सेट ओफ मत्य यूनियन और मत्य संग वाज़ स्टेट ओफ इंडिया वाज फोर्म्ड ओन 17 मार्श 1948 और जो कि मर्ज करके बनाया गया था चार प्रिंचली स्टेट अलुवर बरतपूर दोलपूर और कारोली और सोबाराम कुमावत को सीम उफ दस्टेट बनाया गया था राजमु मों कोन मना था महराजा ओफ धोलपूर जो कि हमारा क्यूस्टन हैं who was appointed as the राज प्रमुकुफ मत्य संग जो कि था धोलपूर के राजा तो 16 का हमारा आंचर हो जाएगा धोलपूर रूलर नेक्स्ट इस 17 हू सेट अप देश हितकरनी सभा इन उदयपूर तो इसके बारे हम देखते हैं it was established on 2nd July 1837 in उदयपूर मेवाड in order to find solution of the marriage related problems and it was established in the leadership of maharana suggesting and what were their key features first is keeping a check on expenses of marriage साधी में जो खर्च होता है उस उसमें नजर रखना and formulation of rules for banning polygon तो इस दो थे तो 17 का हमारा answer हो जाएगा second maharana सजन सिंग तो 17 कुषन का हमारा answer हो जाएगा second option maharana suggesting 18th what is not a puff instrument जो wind instrument राजस्तान में बजाये जाते हैं वो है पुंगी, अलगोरा, सतारा, पेली, नाद, सेहनाई और जो फर्स्ट ऑप्षन है अलगोजा इस पेर of wood wind instrument also known as दोनाली and पावा जोरी इन राजस्तान and second is सतारा जो की वो भी wind music instrument है and it has one long flute and another flute to provide the draw and third is मोरचंग जो की similar to Jew harp होता है used in राजस्तान and it is also the wind percussion instrument and fourth option जो के मार आंशर हो जाएगा sword mandal, यह इंडियन हार्प है used by the gharanas and shramd and it is not the wind instrument, the fourth is our answer next is 19th between whom the battle of Thunga fought, Thunga yudhkin ke maddya लड़ा गया था, तो battle of Thunga or battle of Lalshot 1787, it was fought between combined forces of Jaipur and Jodhpur on one side and Maratha on the other side तो इस युद्ध में kingdom of Gualier, Mughal Empire, Rao Macheri, यह सब एक साइड में थे and on the other side kingdom of Jepurda, kingdom of Marwarta, Mughal under Mohamed Beg Hamdani and Ismail Beg Hamdani and Maratha forces were defeated in the three day battle at Thunga और जो commander and leader रहे हैं, तो वो kingdom of Gualier के साइड में जो थे, वो थे, महाजी सिंदे, जर्नल डीबोगेन, राना खान, कांदे राव हरी, अंबाजी इंगले, मुर्तजा खान बरीज, वासी खान, मोती गीर गोसाई, नजाज खान and लिसनाव ले वसल, and on the other side, जो कि kingdom of Jepur के साइ में थे, और महाजी सिंदिया, जो कि kingdom of Gualier की साइड में थे, तो ये first option हमारा साइड हो जाएगा, second is Ragoba, ये ही नहीं, जस्वन सिंग ये भी नहीं है, ये commander ही नहीं थे, and Jay Singh, ये भी commander नहीं थे, महाजी सिंदिया थे, तो third option भी गिले, fourth is Bheem Singh, ये भी commander है, और महाजी सिंदि and city of Jalavar को found किया था, राजपुत जाला जालिम सिंग ने, and who was, उस ताइम पे वो दिवान ओफ कोटा होते थे, 1790 में, और 1838 में English rulers ने separate कर दिया Jalavar state को and gave it to the mother Singh, जो की grandson थे, जाला जालिम सिंग के, तो Jalavar को कब अलग किया गया था, तो हो था 1838, तो 20 का answer हो जाएगा, second next is 21st, what is the geographical area of Rajasthan, ये concept exactly repeat हुआ है, and वहाँ पे पूछा गया था, कितना percent area था, और यहाँ पे उसका square kilometer में दे रख, so square kilometer में है 342, 239, second option, जो की आपको याद हो जाएगा, and area था percent में था, 10.4 percent of the total geographical area of India, और अगर square miles में पूछें, तो वो था 132, 139, square mile, so 21st का second answer, next is 22, in which one of the tract of Rajasthan, does Malwa plate 2 extends, Malwa के पठार का विश्तर कहां कहां तक है, तो इसके बार हम देखते है, Malwa region occupies a plate 2 in western MP, and south eastern part of the Rajasthan, तो Rajasthan का south eastern part था, and Gujarat in west, in Rajasthan, it includes districts of Jalavad, in some parts of Kota, Banswada and Pratapgarh, and Malwa is bounded in north east by Hadothi region, and north west by Maywada region, and west side में बगद region था है, तो राजस्तान में किस शेतर में इसका विस्तार हुआ वो था, दक्षुनी पूरवी, south east, जो कि हमारा first option इसका answer हो जाएगा, 23rd, Mukundra Hills largely extended in Mukundra की पाडियों का कहां तक विस्तार हुआ, तो इसके बारे में देखते हैं, this reserve extend spread over 759 square kilometers in 4 district, और जो पहली थी वो जिसमें ज़्यादार इसका विस्तार हुआ था, वो था को हम दारा नेशनल पार्क भी बोलते हैं, जो established हुआ था, 2004 में, and it consists of three wildlife centuries, next is 24, which river forms part of सांबर लेक इनलेंड रेनेजेरिया, सांबर जील आंतरिक अपवाचेतर की नदी कौन सी है, तो सांबर साल्ड लेक इंडिया की largest inland साल्ड लेक है, and it is located 80 kilometers southwest of the city जैपुर, and the lake receive water from five rivers, one is Med मेंद्धा, सामोद, मन्था, रूपंगर, खारी, and कांडेला, अगर options को देखें, first कांतली नहीं है, बांडी नहीं है, मेंद्धा लिखावा है यहां पे, जो कि spell करता है मेंद्धा, यह है, मांची नहीं है, तो third option हमारा answer हो जाएगा 24 का, and 25th, which one of the following pairs of राजस्तान is correctly matched, तो first is कोथारी लुनी, सुक्री बनास, जाखा माही, and बांगंगा चंबल, अगर fourth option को देखें, बांगंगा और जंबल, both are the tributaries of यमना, जो कि इसमें common चीज है, तो इसके बारे में और facts देखते हैं, बांगंगा originate होती है, बराथ हिल्च इन जैपूर, and it is tributary of यमना रिवर, it passes through madhopur, bharathpur, and fathyaabad, and chambal liver, it is also a tributary of यमना रिवर, in central India, and it flows through northeast through MP, running for a time through Rajasthan, इसका third option था, जाखम and माही, तो उसमें जाखम रिवर के बारे में देखते है, इसका third option था, जाखम रिवर के बारे में देखते है, it originates from district Pratapgarh Mountains, known as Chhoti Saadri, and it flows through Udayapur district in south western direction, and it joins the Som river in Bilara village, which further तो इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है क्योंकि जो जाकम रिवर है वो खुद ट्राइबूटरी है माही रिवर की तो सुक्री डिवर के बारे हम देखते हैं इट ओरिजनेट सो वेस्टन स्लोप सो फरावली रेंज इन पाली डिस्टिक और फ्लो कहां से करते है जालोड डिस्टिक और बार्ड में डिस्टिक और बिफोर मर्जिंग टू लुनी रिवर नियर माजल और बांधी डैम इसका अधी और बानष रिवर ओरिजनेट स्खांसे होती है खमनोर की हिल्स में रावली रेंज इन राजचंबन डिस्टिक और ये ट्राइब्यूटरी रही है चंबल नदी की और इट्सेल्फ जो की ट्राइब्यूटरी है यमना रिवर की तो इन दोनों में कुछ भी कुमन नही है शूकरी बनास में भी और फर्स्ट ऑप्शन था हमारा कोठारी रिवर और लूनी रिवर तो कोठारी रिवर थी इट ओरिजनेट सों रावली हिल्स नियर देवगर्ड इन राजचंबन डिस्टिक और जोइंस द बनास नांदाराई और लूनी डिवर इस लार्जस था ड है जो कि एक पेर बनाते हैं तो फॉर्ट अपसे नमारा आंसर हो जाएगा फॉर्ट नेक्स्ट इस ट्वन्टेसिक्स मावथा रेनी राजस्तान इस कास्ट ड्यू टू तो वह है इट रकर्स च्यू टू वेस्टन डिस्टर्बेंस ओफ साइक्लोन नियर अरेबियन सी इन प which crops are generally grown in mixed red and black soil in राजस्तान तो red soil के बारे में देखते हैं red loam कौन कौन से डिस्टिक्स में मिलती है डूंगरपुर, बासवाड़ा and some parts of उदैपुर and चित्तोगर राइनफाल केतनी होती है वहाँ पे 70-100 cm and crops कौन कौन सी maize, chilies, wheat, barley and rap seed इसमें उगई जाती है तो इसका texture soil का क्या होता है sandy loam to sandy तो ऐसे black soil कौन कौन से डिस्टिक्स में मिलती है सरी गंगानगर, कोटा, भूंदी, बारा and जैपुर and crops कौन कौन सी हुआ जाती है cotton, rice, wheat and tobacco और texture of the soil क्या है clay to sandy अगर options को देखें तो हमारे black soil के अंदर तो cotton उगती है third option में and red soil के अंदर मेज उगती है तो third option हमारा answer हो जाएगा 27 का classification of soil के बारे में और थोटा जानते हैं, राजस्तान में मिट्टी को दो परकार से विवाजित किया गया है, एक तो old style है and second is new comparative system of classification जिसके बारे में हम एक previous year paper में detail से discuss कर चुके हैं, जहां हमने discuss किया था array of soil, Chinese soil type की जो soil थी उनके बारे में, यह हम old system of classification जिसमें mainly eight types of soil found in राजस्तान और जो दो हमने discuss कर ली, red and black and third is desert soil, जो कि डिस्टिक नागोर, जोदपूर, जालोर, बार्मेर, अनमानगर, सिरियन गंगानगर, चूरू, जुन-जुनू और सिकर डिस्टिक में मिलती है, rainfall is less than 400 mm, यहां पे mm है and crops are खरीफ crops जो कि संबर में ह गए जाती है, next is fourth dunes and associated soils, जो डिस्टिक बार्मेर, बिकानेर, जसल में, जोदपूर, चूरू यहां पे मिलती है, जो कि western राजस्तान का parts है and crops कौन-कौन से उगाई जाती है, बाजरा and खरीफ, and next is brown soil, जो कि डिस्टिक टॉंक, बुंदी, सवाई-मादपूर, भिलवाडा, जोदपूर में मिलती है, rainfall 50-75 cm, and crops, रबी crops भी गए जाती है, and next is zero gems, जो डिस्टिक पाली, नागोर, अजमेर, जैपूर और दोसा में पाई जाती है, rainfall 50-70 cm, और crops, खरीफ crops को हम बारिस के दवारा, and रबी crops को वैल इडिकेशन के दवारा उगाते हैं, next is hill soils, लितोसोल जिन को बोलते हैं, ये add the foothills of अरावली, इन सिरोही, पाली, नागोर, अजमेर में मिलती है, जिसमें crops हुगाने की चमता बहुत कम होती है, very less, and last is saline sodic soils, इसको solon dregs भी बोलते हैं, ये natural depressions, like पच्पादया, दीडवाना, and runoff, जलोर, and बाडमेर, जहां पे जो मिटी मिलती है, इसको हम saline sodic soil बोलते हैं, crops इसमें कोई उपती नहीं है, grasses and serbs ही इसकी plantation है, जो वहाँ उपती है, next is 28 question, dry teakwood forest extend over largest area in which forest division of Rajasthan, तो इसके बारे में हम देखते हैं, जो forest report of Rajasthan 2013 चोदा है, उसमें बतायागा कि forest cover कितना है Rajasthan का, 32,730 square kilometer, जोके approximately है, और percentage में 9.57% of total geographical area of the state, and the forest of Rajasthan is divided into four broad categories, one is tropical throne forest, second is tropical dry deciduous forest, third is bamboo forest, fourth is central India sub-tropical hill forest, and last is mixed miscellaneous, note जो इसमें बताया मैंने, वो है teak forest को हम teak mixed dry deciduous forest भी बोलते हैं, and they are found in southern region of the Rajasthan, जिसमें डुंगरपुर और बास्वारा इस्तिक आती है, and it covers 456.03 square kilometer area, जो की 0.13% of the total geographical area, है, तो options को देखें अगर हम, तो वहां से हमें पता चलता है, कि राजसंबन नहीं है, बास्वार्डा दे रखा है, इसके साथ ढूंगरपूर और अगर आता, तो वो भी हमारा अंचर होता, and third is 0 ही नहीं है, कोटा नहीं है, तो 28 का अंचर हो जाएगा second, next is 29, more than two-third of the rice producing area of Raj राजस्तान falls under which agroclimatic zone, कि राजस्तान में 10 agroclimatic zones divide किया गया है, उनमें से यहां option में 4 mention है, जिनके बारे में हम यहां पूचा है कि दो तिहाई सेदिक चावल उत्पादक छेत्र, किस जलवाई उखंड में आते हैं, तो देखते हैं, फस्ट इस सब हमिट साउधरन प्लेंज, इसमें भारतपूर 1362 kg पर हेक्टेयर, राइस प्रोडेक्शन अलुवर 1200 kg पर हेक्टेयर, सवाई मादोपूर 1200 kg पर हेक्टेयर, धोलपूर 1166, ऐसा ही second zone दे रखाया, flood prone eastern प्लेंज, डुंगरपूर में, and second option दे रखाया, flood prone eastern प्ले हेक्टेयर, सिरोही, चित्तोडगर्ड, एक हजार एक्यान में, उदयपूर 478, ऐसे fourth option है, हमिट साउध इस्टन प्लेंज, इसमें बारा साथ सो साथ, कोटा 1368, जालावाट 1130 kg पर हेक्टेयर, बुंदी 1145 kg पर हेक्टेयर, तो अगर हम ध्यान से देखें, तो जो सब हमिट Southern Plains है, जिसमें भारतपूर, अलवर, सभाई, माधपूर और धौलपूर डिस्टिक आती है, वहाँ पर सबसे ज़्यदा प्रोडेक्शन फ्राइस होता है, इसले 29th का second option हमारा अंसर हो जाएगा, नेक्स इस 30, इन विच डिस्टिक अव राजस्तान मेवाट ब्रीड with good milking and rough progress, और राजस्तान के जो जो डिस्टिक टच करते हैं मेवाट को वो हैं अलवर और भरतपूर, तो वहाँ पर इस प्रकार की kettle हमें पाई जाते, तो options को देखें, अलवर, भरतपूर और दोलपूर, third option इसका answer हो जाए, तो 30 में जो concept पूछा गया है, इसके ओपर एक क climatic zones का था, उसमें भी एक question हर पार आया, next is 31, बंद बैराथा, वन जीव ये अभ्यान राजस्तान के किस जिले में है, बंद बैराथ, wildlife century is located in which district of राजस्तान, तो it is located in भरतपूर दिस्टिक, and it is declared wildlife century in 1985, और ये bird watcher paradise है, because of 200 species of birds, included black bittern, इसलिए 31st का answer हो जाएगा, first भरत, where are the biological पार्क ने राजस्तान established, तो अगर first option को देखे, नारगड, yes, it is a biological पार्क, and it is located in जेपुर, second is सजिनगड, जो की biological पार्क है, उद्यपूर में है, and मचीया, biological पार्क है, जोत्पूर में, तो 32 का first हमारा आंचर हो जाएगा, राजस्तान में जितने भी national पार्क and wildlife centuries हैं, उसक सजिनगे, World Heritage Sites में आता है, ये भरतपूर डिस्तिक में है, रंतंबोर national park स्वाई मादोपूर में है, सरिसका नेशनल पार्क अलवर डिस्तिक में है, बंद, बरिट, wildlife century ये भरतपूर में है, बस्सी wildlife century चितोडगर डिस्तिक में है, बैसोरगड wildlife century चितोडगर में है, जैसमं संचरी औधयपूरी में है 30 जवार्सागर वायलाइप सेंचरी है कोटा डिस्ट्टिक में सारबाग संचरी ध्र द अधयपूरी संचरी म मांट अबू यफ शिरौिबे डिस्टिक में नह užर्गण वाइलाइप सेंचरी जowe पार्क है ये जैपू डिस्टिक में है 1730 नेशनल चंबल वायलोजिकल पार्क है ये उद्यापू डिस्टिक में है फुलवाडी के नाल वायलोजिकल पार्क है ये उद्यापू डिस्टिक में है रामगड विस्धारी वायलोजिकल पार्क है ये उद्यापू डिस्टिक में है स्वाई मान सिंग वाइड लाइप सेंचुरी स्वाई मादोपुर में है शेरगड वाइड लाइप सेंचुरी बाना डिस्टिक में है ऐसा सिता माता वाइड लाइप सेंचुरी परताब गड शेतोरगड में है तो यहां हमने सब के नाम एक बाड़ी डिस्टिक में पड़ती है यह हमने डिस्टिक में पड़ती है यह हमने डिस्कस किया है जिसको बार-बार आप देखोगे रिपीट वीडियो को तो आपको याद हो जाए तो 32 का अंसर हो जाता है हमारा फर्स नारगड सजंगन मचिया यह सब के सब बायोलोजिकल पार्क नेक्स इस 33 वट पर्सेंटेज उफ लेंड इस इरिगेटेट बाइ कैनल इन राजस्तान 2013 और 14 रिपोर्ट के अकोर्डिंग अकोर्डिंग तो दे रिपोर्ट 2013 और 14 लेंड इरिगेटेड बाइ कैनल इस 1859.1 हेक्टेर 27.6 परसेंट त्यूब यहां पूछा गया है बाइ कैनल जो कि हमारी 27.6 परसेंट है और ऑप्शन को देखें तो नियरेस्ट हमारा पटतास 26.49 और अगर मैं एक उप्शन और दे लगा दे नेक्स is 34th question out of the pair which is not correctly match इधर दे रखें river valley project और इधर दे रखें participating state तो भांकरा नंगल प्रोजेक्ट है इड इस ओन सत्लूज रिवर और बांकरा नंगल और टू देम्स और इसके जो participating state दे रखें पंजाब रेना राजस्तान जो कि सही मैं चाह है और इसके जो प contribuatry or growna and it is located in quota and the participating states are Madhya Pradesh और Rajasthan जो कि सही मैं चाह है and third is Piaz river valley project which has two units unit one BSL project and unit 2 Bias Dam it is considered as the master plan and it is construct to harness the water of the three eastern rivers Satlouz, Bias and Ravi for the irrigation and power production it is located in Talwala Himachal Pradesh participating states ने गलत है क्योंकि इस only dealed by Himachal Pradesh 4th is Mahi Sagar Dam, it is a dam across Mahi river, it is longest and second largest dam in Rajasthan, it is named after Jamalal Bajaj and located in Banswara district, तो जो participating states है गुजरात एं राजस्तन वो इसका सही मैच, 34 का, 3rd option is wrongly मैच, so it is our answer, next is 35th question, on which side is the main dam of Mahi Bajaj Sagar project built, Mahi Bajaj Sagar परोजना का मुख के बांत की स्थल पर निर्मित है तो वो है बोर्खेडा in Banswara district, Mahi river ordinate from S Sardarpur village in Madhya Pradesh, this dam is across Mahi river and it is located 16 km from Banswara and it is constructed during 1972 to 83 for hydroelectric power project, तो 35th answer हो जाएगा बोर्खेडा Banswara district में, 36 question, approximately how much percentage of usable ground water available in Rajasthan is being currently utilized, Rajasthan में उपलब्द भूजल जो अविलेबल है, उसकी मातरा का लगबक कितना परसंद भाग वरतमान में उपयोग में लाया जा रहा है, तो वो दे देखें, percentage of ground water utilized is 1.72%, और जो economically usable of ground water है, उसमें वो है 70%, तो अगर options को देखें, तो जो economically maximum available water हम utilize कर सकते हैं, वो 70% है, उसके ऊपर करेंगे तो वो un-economical हो जाएगा, तो 70 ते ऊपर 75 option गलत है, 50 and 25 बहुत कम है, जो nearest 70% के होए, थार्ड उप्शन 56%, 36 का हमारा आँचर हो जाए ये एक रिपोर्ट से data उठाया गया है, पुरा, आल थाटी-three states of the districts are affected by floruses, बिलकुल सही, ऐखें वेस्टर न साथरन दिस्टिक्स अव अफेक्ट बाए फ्लोरसिश ये भी सही ऐखें और जो worst condition of districts कोन कोन से आते हैं, नागोर, जैपूर, सिकर, जोदपूर, बाढमेर, अज जमेर, शिरोही, जुंजनु, चूरू, बिकनेर गंगानागा districts, ये worst affected by the floruses problem and third option is floruses is more effective in rural areas than urban areas, ये सही है and fourth is more than 70% villages of the states are affected by floruses, ये गलत fact दे रखखा है क्योंकि रिपोर्ट में बताया गया था कि 51% of the villages affect होते है ना कि 22% तो जो incorrect statement हो गई, वो है fourth, next is 38, cities of Rajatan located on national highway number 12, राश् मार्क संथ के बारा पर कौन-कौन से नगास्थित हैं, so NH12 जैपूर टू जवलपूर के बीच में है, और कौन-कौन से डिस्टिक्स से पास होता राज़तान, ये जैपूर, टॉंक, बुंदी, कोटा, एंड जहलावाड, तो उप्शन को दिखें, जैपूर, yes, अजमेर नहीं है, तो पहला उप्शन गलत, जैपूर, right, बुंदी, yes, जहलावाड, right, तो जैपूर, बुंदी, जहलावाड हमारा सही उप्शन हो जाएगा, सेकेंड, तो 38 का सेकेंड अंसर हो जाएगा, तो इसका अंजर हो जाएगा हमारा 39 का सीकर डिस्टिक में पायराइट के विशाल बंडार मिले हैं और नेक्स्ट इस फोटी लास्ट केसं और आउट ओफ पेर इस नोट करक्क्ली मैच आयरन और मोराजी बनोल माइनिंग अरिया राइट इसका और आयरन और के और कौन कौन चेहें निलिमा राइसोल जैपूर में पूर बनेरा बैल्ट भीलवाडा डिस्टिक में नात किपाल अधर हंडेर यह वदेपू डिस्टिक में माइनिंग एरिया और लाल चोट दोसा डिस्टिक में एंड टंगस्टन दिगाना राइटली मैच जो की नागो डिस्टिक में है और बाल्दा में भी एक माइनिंग एरिया है तंगस्टन का जो की शिरो डिस्टिक में और थार्ड एन कनवास, चित्तार का भार्ड एन थों ये बार्ड में डिस्टिक में है तो फॉर्थ इसका रोंगली में अच्छा है जो कि हमारा आंचर हो जाएगा फोटीत का थैंक यू एन जितने भी पेपर्स अवलेबल हैं साइट्स के ऊपर वो हमने सारे एक एक करके नों टेक्निकल पार्ट उसका सौल कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं नेक्स वीडियो में कि छे पेपर से हम अनलेसिस करेंगे कि कौन से टोपिक से कुशन पोची जाते है कौन से टोपिक रिपीट हो रहे हैं बार बार उससे रिलेटेड जितने भी टोपिक हैं वो सब हम डिटेल से उसको डिसकस करेंगे नेक्स वीडियो में एक एक टोपिक को एक एक वीडियो में और फिर उससे रिलेटेड जितने कुशन बन पाएंगे वो करेंगे हम और उस क सब को याद करने के लिए हम अपने ट्रिक्स बनाएंगे so keep watching our videos thank you